छठ का पावन अवसर है, ऐसे में तैयारी जो है वो चारों तरफ जोरों शोरों से दिखाई दे रही है। मैं इस वक्त दिल्ली के आईटीओ घाट में हूँ, जहाँ पे छठ को लेकर तैयारी जो है वो जोरों शोरों से चल रही है। लगातार पिछले पंद्रह दिनों से यहाँ पे सफाई का जो काम है वो किया जा रहा था। और घाट की बात करूँ तो इस आईटीओ घाट में सबसे खास बात यह है कि एक घाट के साथ साथ यहाँ पे एक कृत्रिम घाट भी बनाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि मैं कृत्रिम घाट में खड़ी हूँ और इस घाट में अभी पानी भरा जा रहा है। मैं आपको एक नज़र वहाँ दिखाना चाहूँगी, आप ज़रा देखिए, यहाँ से साफ पानी जो है यहाँ पे लगातार भरा जा रहा है और ये पानी भरने का जो सिलसिला है वो छः सात घंटे के बाद ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आधा पानी जो है वो भर लिया गया है। इस घाट की सबसे खास बात यह है कि इसे दिल्ली सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त है, इसे गवर्नमेंट की तरफ से बनाया गया है। और मैं जहाँ खड़ी हूँ मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि इसकी जो इसका जो पानी है ये बेहद ही साफ़ है। इस पानी में आप बिल्कुल भी गंदगी नहीं देख सकते। और कहा जाता है कि छठी मैया को सफाई जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है, इसीलिए CHHATH पर्व के अवसर पर काफ़ी दिनों से ही जो सफाई है घाटों में वो चलती है। घाट लोग साफ करते हैं, पूजा की तैयारी करवाते हैं। तो पानी की मैंने बात की तो एक बार फिर से देखिए कि ये जो पानी है, ये पानी जो है ये बेहद ही साफ़ है। आपको इस पानी में गंदगी नहीं नज़र आएगी, पानी बहुत ही साफ़ है। और इस साफ़ पानी का एक वजह ये भी है कि इसे गवर्नमेंट की तरफ से उसकी जो व्यवस्था है वो जो की जाती है। और ये काफ़ी सालों से लगातार ये जो प्रक्रिया है वो चला आ रहा है कि छठ के कुछ दिन पहले ही यहाँ पे कृत्रिम तालाब में पानी भरा जाता है और लगातार जो है यहाँ पे पानी भरा जा रहा है। उसी के साथ साथ मैं आपको घाट का एक नज़ारा दिखाना चाहूँगी। आप ये देखिए, ये कृत्रिम तालाब की तस्वीरें हैं। इसको कृत्रिम रूप से बिल्कुल सजाया गया है, जहाँ पे इसका विशेष महत्व है, सूर्य की उपासना की जाती है, जहाँ पे यहाँ पे जो भी व्रती है वो यहाँ पे बैठ के पूजा पाठ करते हैं, पूजा अर्चना करते हैं। कहा जाता है कि छठ का जो अवसर होता है वो चार दिनों तक चलता है। नहाए खाए, खरना, पहला अर्घ, फिर दूसरा अर्घ। नहाए खाए के दिन जितने भी व्रती होते हैं वो सुबह उठ के नहा धो के पूजा पाठ करते हैं। लौकी चावल खाने का विशेष महत्व है। और वहीं खरना की बात करें तो खरना में लोग अपने घरों में खीर पूड़ी बनाते हैं, खीर पूड़ी खाई जाती है, उसका भी अपना विशेष महत्व है। और जो सबसे ज़्यादा इंतज़ार का पल होता है वो होता है तीसरा दिन, यानी कि पहला अर्घ का दिन, जहाँ पे डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है। और उसे ही अर्घ देने के लिए जितने भी लोग हैं अपने घर से निकल के इस घाट तक आते हैं। घाट पे खड़े होके, इसी घाट पे लोग खड़े होके जितने भी व्रती है, जिनका व्रत होता है, जो छठ पर्व मनाते हैं, वो इस घाट पे खड़े होके सूर्य के निकलने का इंतज़ार करते हैं, सूर्य की उपासना करते हैं। और उसी के साथ साथ जब आखिरी दिन होता है, यानी कि छठ का चौथा दिन होता है, वहाँ उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है। व्रती जितनी भी आती हैं वो यहाँ पे घाट के किनारे खड़े होके अपना जो सूप दौरा होता है उसका सामान निकाल के, पूजा सामग्री का सामान निकाल के इस घाट को अच्छे से सजाती हैं। दौरों से घटा सजा हुआ घाट बेहद ही खूबसूरत नजर आता है। छठ के दौरान फल फूल दीप के साथ पूजा पाठ जिस प्रकार से होती है, भीड़ जो होती है उसे देखते ही लोग, लोगों के अंदर एक अलग सा उत्साह नजर आता है। और कहा यह भी जाता है कि छठ का पावन अवसर है, ऐसे में छठी मैया सभी की मुरादें पूरी करती है और हर कोई घाट तक अपनी मुराद लेके आता है, क्योंकि छठ माँ को मनोकामना देवी भी कहा जाता है। कहा जाता है कि आप कभी भी कुछ भी छठ माँ से सच्चे मन और विश्वास के साथ मांगेंगे तो छठी मैया आपको कभी भी निराश नहीं करेगी। और ये एक ऐसा त्यौहार है जिसकी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। BIHAR हो या यूपी हो या कोई भी एरिया हो, धीरे-धीरे ये CHHATH PARV जो है दिल्ली के साथ-साथ बड़े-बड़े शहरों में भी मनाया जाने लगा है। पर आप ज़रा देखिए कि दिल्ली का नज़ारा यहाँ पे बेहद ही प्यारा है, बेहद ही सुंदर है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं पूजा, R9 TV, Delhi.